हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने प्लेटफॉर्म पे। हमारा आज का जो टॉपिक है वो One Nation One Election पे है। सामान्य जनता का भी यही पॉइंट है कि One Nation One Election आखिर है क्या, क्या है ये One Nation One Election. इसको डिस्कस करने से पहले हमें इसके बारे में बहुत सारी चीजों को जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर हम इसको नहीं समझते हैं तो हम किस प्रकार की प्रजातंत्र की, डेमोक्रेसी की बात करते हैं। सो फिलहाल जनता के लिए ये समझना बहुत ही आवश्यक है कि अगर कोई पक्ष इस One Nation One Election के विरोध में है तो उसके क्या अपने तर्क हैं, और अगर कोई पक्ष इसकी सहमति में है तो उसके क्या तर्क हैं, एंड अल्टीमेटली क्या होना चाहिए उसको हम वीडियो के अंत में डिस्कस जरूर करेंगे कि क्या होना चाहिए। बट फिलहाल के लिए हम देख लेते हैं कि एक अपने आप में काफी लाइक कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, ऐसा बहुत आसान मुद्दा नहीं है जिसके ऊपर एक बहुत ही रैंडम डिसीजन लिया जा सके। तो आसान क्योंकि मुद्दा नहीं है तो एक कमेटी की बनने की बहुत जरूरत थी। सो, हमारे पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में यूनियन गवर्नमेंट जो है उन्होंने एक कमेटी की स्थापना करी है जो कि चेक करेगी, बताएगी कि हाँ भाई क्या हमारे लिए One Nation One Election possible है, फीजिबल है या नहीं है। सो, डिस्कस करते हैं उनको, बट उसके पहले हम एक बार देख लेते हैं कि One Nation One Election का इतिहास क्या है, what is the history of One Nation One Election. See, सामान्य तौर पे अगर हम अपने देश में देखें तो हमारे देश में दो बार इलेक्शंस होते हैं, और एक होता है केंद्रीय स्तर पर और एक इलेक्शंस होते हैं आपके राज्यों के स्तर पर। केंद्र के इलेक्शंस को हम लोग साधारणली साधारणतः आम चुनावों के नाम से जानते हैं, जो लोकसभा के चुनाव होते हैं उनको हम लोग आम चुनाव भी बोलते हैं। वहीं अगर हम राज्यों की बात करेंगे तो राज्यों में होने वाले विधानसभा के चुनाव जिसमें आम जनता भागीदारी करती है, वो हर एक राज्य में उनकी तिथियां अलग-अलग होती हैं। अभी केंद्र सरकार का ये कहना है कि क्योंकि हमें जो इलेक्शंस हैं उनको बार-बार कंडक्ट कराना पड़ता है, एक बार हम राष्ट्रीय स्तर पर लोकसभा के चुनाव कंडक्ट कराते हैं और दूसरी बार हम चुनाव जो है वो कंडक्ट कराते हैं आपके राज्यों के विधानसभाओं के संदर्भ में, तो उसमें काफी ज्यादा लाइक आप बोलोगे कि ह्यूमन रिसोर्स भी एम्प्लॉय होता है, उसमें फंड्स का भी यूज होता है एंड बहुत सारे अदर उसके लाइक ट्रीटमेंट्स हैं या आप बोल सकते हैं अपने ऑब्स्टिकल्स हैं। सो, इस तर्क को दे करके जो वर्तमान की सरकार है उन्होंने ये पक्ष रखा है कि हाँ हमें एक राष्ट्र एक जो चुनाव है उनको कंडक्ट कराना चाहिए। फिलहाल मैं आप सभी को बता दूं कि ये जो एक राष्ट्र एक चुनाव का मुद्दा है ये पहली बार नहीं है इतिहास में। भारत की अगर हम पहले आम चुनावों की या जनरल इलेक्शंस की बात करें, यानी कि लोकसभा चुनावों की बात करें, तो क्योंकि हम सभी को पता है कि भारत का जो संविधान था वो बना ही आपका या बन करके एग्जीक्यूटिव 26 जनवरी 1950 को हुआ था। तो 26 जनवरी 1950 से लेकर के उन्नीस सौ इक्यावन बावन, as you can see here that twenty fifth of October उन्नीस से 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन तक हमारे पहले जनरल इलेक्शंस स्टार्ट हुए थे। एंड इसी के साथ साथ में हमारे जो राज्यों की विधानसभाएं हैं उनके भी या जो स्टेट असेंबलीज इलेक्शंस हैं वो भी कंडक्ट कराए गए थे। तो ऐसा ये पहली बार नहीं था कि हम लोग पहली बार ही आपके अलग-अलग चुनाव कंडक्ट करा रहे हैं, बट यस 1950 में 26 जनवरी 1950 में भारत के संविधान के लागू होने के बाद से लेकर के आपके अक्टूबर ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर 1951 तक का जो टाइम पीरियड था, इस वक्त में हमारे इलेक्शंस नहीं हुए तो और इस वक्त में हमारी जो अंतरिम सरकार थी वही काम कर रही थी। सो, 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन बावन में जब हमने पहली बार इलेक्शंस कंडक्ट कराए राज्य स्तर पर और आपके केंद्र स्तर पर, तो वो हमारे पहले इलेक्शंस कंडक्ट किए हुए माने जाते हैं। और ये पहली बार नहीं है कि आपकी डिमांड करी जा रही है कि हमें इलेक्शंस कराने चाहिए या नहीं कराने चाहिए। फिलहाल इलेक्शंस हमारे पहली बार हो चुके थे। पहला टर्म आपका इलेक्शंस का प्रॉपर तरीके से अपने पांच वर्ष का कार्यकाल उसने पूरा किया, दूसरा उन्नीस सौ बासठ में स्टार्ट हुआ एंड तीसरा 1967 में आपका लाइक प्रॉपर तरीके से, चाहे हम बात करें आपके राज्यों के चुनावों की या अगर हम बात करें आपके लाइक लोकसभा इलेक्शंस की, तो लोकसभा इलेक्शंस तो आपके कंडक्ट हुए, but due to some premature dissolution आप बोल सकते हैं कि कुछ जो लेजिस्लेटिव असेंबली थी, जो कुछ राज्य थे उनकी जो विधानसभाएं थी, उनके जो इलेक्शंस थे वो 1968 और 1969 में क्या हुआ, इस ये जो पूरा चक्र था, साइकिल था कि हम राज्यों के विधानसभाओं के चुनाव और केंद्र के जो इलेक्शंस हैं आपके यूनियन इलेक्शंस हैं उनको एक साथ कंडक्ट कराएंगे, तो उन्नीस सौ अड़सठ उन्नीस सौ उनहत्तर में उसमें थोड़ी सी बाधाएं आ गई और वो जो हमारा साइकिल था, वो जो हमारा क्रम था, वो एकदम ब्रेक हो गया। Then 1970, अभी तक हम ये सोच रहे थे कि चलो कोई बात नहीं, राज्य विधानसभाओं के इलेक्शंस जो है वही आपके इंटरप्ट हो रहे हैं, बट 1970 में तो हमारी लोकसभा ही अपने आप से डिसॉल्व हो गई, भंग हो गई एंड उसके वजह से आपको उन्नीस सौ इकहत्तर में दोबारा से जो फ्रेश इलेक्शन से कराने पड़े। तो इस तरीके से जो स्टार्टिंग में क्रम हमने स्टार्ट किया था कि लोकसभा और विधानसभा के इलेक्शंस हम साथ साथ में कराएंगे, वो बीच में ही आकर के, मिड में ही आकर के उस साइकिल को ब्रेक होना पड़ा और वो साइकिल ब्रेक हो गई। एंड फ्रॉम then onwards हमारे जो इलेक्शंस हैं, चाहे हम बात करें लोकसभा के चुनावों की और अगर हम बात करें राज्यसभा के चुनाव या विधानसभाओं के चुनाव की, ये दोनों ही चुनाव अभी आपके अलग अलग कंडक्ट किए जाते हैं और एक साथ नहीं किए जाते हैं। अच्छा, जो हमारी वर्तमान सरकार है वो जब से आई है तब से उसका यही नीति रही है कि हमें एक राष्ट्र एक नीति जो है उसका फ्रेम क्रिएट करना है एंड इसी के पक्ष में जाते हुए शायद इसी विचारधारा के साथ में One Nation One Election के पॉइंट को उन्होंने फिर से एक बार रेज किया है। फिलहाल जो राज्यों की वर्तमान स्थिति आपको दिख रही है, जब हम कहते हैं कि भारत में 28 स्टेट्स हैं और उसके साथ साथ में आठ केंद्र शासित प्रदेश या यूनियन टेरिटरीज हैं, 1950 के दौरान में वो स्थिति भारत की नहीं थी। हमारे पास में कुछ ऐसे भी आप देख सकते हैं नाम जो आपने कभी सुने भी नहीं होंगे कि Patiala and East Punjab states union था हमारे पास में। हमारे पास में आप बोल सकते हैं कि मद्रास एंड मैसूर जैसे नाम भी हुआ करते थे। तो ओवर the time जब हमने राज्य पुनर्गठन आयोग का निर्माण किया और उन्नीस सौ छप्पन में नए राज्यों का निर्माण भी स्टार्ट होना स्टार्ट हो गया था, तो हर एक राज्य नया क्रिएट हुआ था, तो उस राज्य के भी अपने अलग से विधानसभा चुनाव कंडक्ट कराने का जो प्रोसेस था वो चल गया था।
अब मुद्दा क्या है? मुद्दा यह है कि केंद्र सरकार के आने वाले जो चुनाव है, जो लोकसभा चुनाव है, वो आपके अप्रैल और मई के महीने में या अप्रैल या मई के महीने में 2024 में कंडक्ट होंगे। और केंद्र सरकार का ऐसा मानना है कि इसी 2024 में यदि हम आपके जो विधानसभा के चुनाव हैं उनको भी कंडक्ट करा लेते हैं तो हमारा काफी धन की सेफ्टी हो जाएगी, सिक्योरिटी हो जाएगी, ऐसा उनका मानना है। फिलहाल क्योंकि मैंने आपको जैसा कि डेटा दिया कि 28 राज्य हैं भारत में और 8 यूनियन टेरिटरी हैं, उनमें से अगर हम 28 राज्यों की बात करें, उनके विधानसभा चुनावों की बात करें, तो 2024 में मान लेते हैं कि हमने सभी जो राज्य हैं या सभी स्टेट्स हैं उनके विधानसभा चुनाव कंडक्ट कराने की नीति अपनाई, तो उनमें से आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, झारखंड, हरियाणा, महाराष्ट्र, उड़ीसा, सिक्किम और जम्मू कश्मीर ही वो राज्य या केंद्र शासित प्रदेश हैं जहां पे 2024 में इलेक्शंस होने हैं। तो इनके अलावा यानी कि अभी भी हमारे पास में 20 राज्य ऐसे बचे हैं जिनके लिए, जिनके राज्यों के होने वाले इलेक्शंस के समय को हमें क्या करना पड़ेगा, हमें चेंज करना पड़ेगा। एंड उस चेंज के लिए अगेन हमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के माध्यम से क्या करना पड़ेगा, आपका उनका जो टाइम पीरियड है उसको कम या ज्यादा करना पड़ेगा। हालांकि मैं आपको बता दूं कि हमारे पास में कुछ पॉजिटिव साइड भी हैं इन इलेक्शंस को कंडक्ट कराने के एंड कुछ नेगेटिव साइड भी हैं, हम एक एक करके दोनों साइड्स को डिस्कस करेंगे। लाइक जैसे मैंने आपसे बोला पॉजिटिव साइड्स कि हाँ हमें one nation one election conduct कराना चाहिए, तो कारण है उसका कारण ये है कि जो हमारा मैसिव एक्सपेंडिचर होता है उस मैसिव एक्सपेंडिचर को हम कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि एक बार आप केंद्रीय स्तर पर चुनाव को कंडक्ट करा रहे हैं, फिर दूसरी वक्त में उसी वक्त में, क्योंकि हम सभी को पता है कि जो इलेक्शन कमीशन होता है, इलेक्शन कमीशन रिस्पॉन्सिबल होता है केंद्र और राज्यों के इलेक्शंस को कंडक्ट कराने के लिए, तो इलेक्शन कमीशन के ऊपर भी बोझ बढ़ जाता है, उसका काम बढ़ जाता है, तो हमारा एक्सपेंडिचर रिड्यूस होगा, ये इनका तर्क है। वहीं अगर मैं एक चैलेंज के तौर पे देखूं तो हमारे लिए आपकी ऑपरेशनल फिजिबिलिटी में प्रॉब्लम आएगी। सी, जब हम बात करते हैं आम चुनावों की, जब हम बात करते हैं राज्यों के विधानसभा चुनावों की, तो बहुत सारे सरकारी स्तर पर कार्य करने वाले जो कर्मचारी होते हैं उनकी जो लोकेशंस होती है उसको चेंज किया जाता है। जिस क्षेत्र विशेष में आपके इलेक्शंस हो रहे होते हैं उनको वहां पे सेंड किया जाता है। प्लस हम उस वक्त में सिर्फ एक, एक स्टेट लेवल पे ही आपका टारगेट कर रहे होते हैं। एंड जैसा कि हम सभी को पता है कि आज भारत की जनसंख्या एक सौ बयालीस करोड़ ओवर हो चुकी है। सो, इतनी जनसंख्या को एक साथ टैकल करने के लिए हमें काफी हद तक बहुत सारी ह्यूज टीम की रिक्वायरमेंट होगी एंड वो अपने आप में एक बहुत ही बड़ा चैलेंज है। सो, ये कारण दिया जा रहा है जिसमें ये तर्क दिया जा रहा है कि हाँ हम नहीं करा सकते आपके election. On the other hand हम करा सकते हैं क्योंकि इससे हमें फंड्स की बचत हो जाएगी। दूसरा पॉइंटर यहाँ पे जो है वो ये है कि फोकस ऑन गवर्नेंस। हम हमेशा बोलते हैं कि जो सरकारें हैं वो सरकारें आपका जब इलेक्शंस कंडक्ट कराती हैं तो इलेक्शंस पे फोकस बहुत करते हैं, क्योंकि हमें एक क्षेत्र बनाना होता है कि भाई पब्लिक हमें वोट क्यों दे, तो पब्लिक हमें वोट क्यों दे, इसके लिए उनको बहुत सारे एफर्ट डालने पड़ते हैं चुनाव को कंडक्ट कराने से पहले। अब अगर एक राज्य में और एक स्टेट में और एक नेशन नेशनल लेवल पे अगर इलेक्शंस एक साथ हो जाएंगे, एक ही समय पे हो जाएंगे, तो जो गवर्नमेंट है उसका फोकस शासन के ऊपर थोड़ा सा ज्यादा बढ़ जाएगा। जो हमारे लिए जरूरी मुद्दे हैं हम उस पर ज्यादा फोकस कर पाएंगे रादर देन फोकसिंग ओवर कि हाँ भाई हमें इलेक्शंस के पहले की जो आपकी पूरी परिपा-, जो आपकी पूरी लाइक इमेज है वो क्रिएट करनी है कि हम कैसे इलेक्शंस कंडक्ट कराएंगे, तो ये फोकस बढ़ जाएगा थोड़ा सा कार्य क्षेत्र पे, ये आपका तर्क दिया जा रहा है पॉजिटिव साइड में। वहीं अगर हम चैलेंजिंग पार्ट की बात करें सो अगेन क्योंकि इलेक्शंस कंडक्ट कराना, हालांकि ये हमारी साइकिल इनिशियली थी बट वो इनिशियली साइकिल डिस्टर्ब क्यों हुई, राज्यों में आपकी विधानसभाएं जो थी उन्होंने संवैधानिक स्तरों पे काम नहीं किए, तो 1968-69 के दौरान में कुछ राज्यों की विधानसभाओं में ऐसे चैलेंजेस हमें आने पड़े या देखने पड़े जिसकी वजह से आपका जो पूरा सिस्टम था, जो साइकिल था वो डिस्टर्ब हुआ। तो प्रजातंत्र के खिलाफ है, प्रजातंत्र को लाइक बहला फुसला करके एक ही समय पे इलेक्शंस कराना, कंडक्ट कराना भी अपने आप में ये उसके विरोधी हो जाएगा। तो ये रीजन दिया जा रहा है, तर्क दिया जा रहा है कि भाई प्रजातंत्र के खिलाफ है, हम उसको इस तरीके से मैनिपुलेट नहीं कर सकते हैं। तीसरा जो रीजन दिया गया है पॉजिटिव साइड का, उसमें बोला गया कि model code of conduct start होता है। देखिए हम सभी को पता है कि जब इलेक्शंस होते हैं तो इलेक्शंस के पहले आपकी चुनावों की आचार संहिता चुनाव आयोग के द्वारा लागू करा दी जाती है, चुनाव के पहले और चुनाव के बाद में। तो ये जो फेज होता है, ये टाइम पीरियड होता है, अच्छे खासे दिनों का होता है। अब अगर हम पॉजिटिव साइड की बात करें तो केंद्र सरकार का कहना यह है कि जब हम इलेक्शंस राष्ट्र में और आपके राज्यों में एक साथ में एक समय में कंडक्ट कराएंगे तो ये जो mode of code, model code of conduct है उसके लिए एक समय सीमा निर्धारित हो जाएगी। तो इलेक्शन कमीशन के लिए भी अलग अलग स्टेट में जो टास्क होगा वो रिड्यूस हो जाएगा। अगर हम चैलेंज की बात करें तो वोटर के बिहेवियर पे इंपैक्ट आएगा। देखिए हर एक राज्य का जो विकास का स्तर है वो अलग है। अगर मैं बात करूं दिल्ली की या अगर मैं बात करूं आपके बेंगलोर की और या कर्नाटका की, सॉरी अगर मैं कर्नाटक की बात करूं और वहीं मैं बात करती हूं मान लीजिए स्टेट बिहार की, सो दोनों के ही विकास में काफी जमीनी स्तर पे काफी परिवर्तन है। तो वोटर जो है एक जगह पे ज्यादा इंटेलेक्ट है, ज्यादा पढ़ा लिखा है, और दूसरी तरफ में वहां पे वो इंटेलेक्चुअल लेवल अभी इतना रेज नहीं हुआ है, उनके जो मुद्दे हैं वो अलग है। हो सकता है कि कर्नाटक के जो वोटर्स हैं उनके मुद्दे अलग हों और जो आपके बेंगलोर के या कर्नाटक के, के बाद में बिहार के जो मुद्दे हैं जनता के वो अलग हों। तो वोटर के मुद्दे अलग अलग हैं। अब अगर हम बार बार वोटर को इस तरीके से परेशान करेंगे कि आपको यहाँ पे वोट देना है, तो हो सकता है कि जो वोटर है वो भी कंफ्यूज हो जाए कि भाई मुझे राष्ट्रीय स्तर पे आपका जो चुनावी मुद्दा उसके आधार पे वोट कंडक्ट करना है या मुझे राज्य स्तर पे जो हमारी रिक्वायरमेंट है उसके आधार पे अपना वोट कंडक्ट करना है। तो ये एक आपका चुनावी जो लाइक माहौल है वो प्रभाव डाल सकता है वोटर के बिहेवियर में भी। जो एक और पॉइंट है हमारे पास में वो ये है आपका पोलराइजिंग इवेंट। सी जब कभी भी आपके वोट आते हैं या आपके कभी भी इलेक्शंस होते हैं तो जो सत्तारूढ़ पार्टी होती है उनके अपने एक अलग अलग पोर्टफोलियो या मैनिफेस्टो मैनिफेस्टो होते हैं या उनके अपने एक अलग ही मुद्दे होते हैं कि हम क्या करेंगे, हम अपने इन मुद्दों को लेकर के ज्यादा से ज्यादा जनता को अपने तरफ लाइक आप बोलोगे अट्रैक्ट करेंगे एंड जनता उन्हीं चीजों को ध्यान में रख के, उन्हीं चीजों में केंद्रित होकर के अपने वोट्स जो है उनको देगी। तो हो सकता है कि जो आपकी वर्तमान की पार्टी है उसके लिए बेनिफिशियल हो कि हम पोलराइज कर सकें, ध्रुवीकरण कर सकें आपके सारे के सारे वोटर्स का भी, उनका अटेंशन सीख कर सके on a particular topic. So ये पॉजिटिव साइड दिया जा रहा है from the like prevailing government. Now दूसरा जो पार्ट है वो है आपका इलेक्शन का इशू। सी इलेक्शंस के इश्यूज की अगर हम बात करें, सी अगेन जैसा कि मैंने बोला कि ध्रुवीकरण हो जाता है, हमारे देश में विविधता बहुत है, बहुत ही ज्यादा विधि, विविधता होने की वजह से हर एक इंसान के मुद्दे सेम नहीं हो सकते, इलेक्शंस को कंडक्ट कराने का पैटर्न एक नहीं हो सकता। ये भी हो सकता है कि आपको एक ही राज्य में डिफरेंट डिफरेंट डेट्स में इलेक्शंस कंडक्ट कराने पड़े, मतलब इलेक्शंस भी एक दिन में सिंपल कंप्लीट नहीं हो सकते। ये हो सकता है कि चरण हो जाए कि आपके दस चरण, पंद्रह चरण, पंद्रह चरण तक पूरा देश सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन और उससे संबंधित गतिविधियों में ही आपका बिजी रहेगा, इन्वॉल्व रहेगा, उसके अलावा हमें कुछ भी सोचने की समय सीमा नहीं रहेगी। अपार्ट फ्रॉम this, ये हमारे लिए सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा जो सरकारी विभाग है वो आपका इन्हीं वोट्स को, इलेक्शंस को कंडक्ट कराने में इन्वॉल्व होगा, तो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमारे लिए काफी चैलेंजिंग हो सकता है। तो इलेक्शंस के इशू हैं यहाँ पे। Then अकाउंटेबिलिटी को भी डिमिनिश करता है। सी अब अकाउंटेबिलिटी को डिमिनिशिंग करने का रीजन क्या है, जैसे कि मैं आपको बताऊं कि let suppose for an example कि हम अगर उत्तर प्रदेश की बात करते हैं, यूपी की बात करते हैं, तो यूपी में 2019 में चुनाव हुए थे आपके लोकसभा के, लोकसभा लास्ट इलेक्शन आपके 2019 में हुए थे, ठीक है। 2019 के बाद में अभी 2024 को अगले साल हमारे इलेक्शंस होंगे। वहीं पे उत्तर प्रदेश की विधानसभा में 2022 में इलेक्शंस हुए थे। सो 2022 के इलेक्शंस के बाद में 2027 के जब इलेक्शंस उत्तर प्रदेश में कंडक्ट होंगे तो इन बिटवीन उत्तर प्रदेश सरकार को पता है कि हमें काम करना है ताकि आगे आने वाले लोकसभा इलेक्शंस में हम 2024 में अपने राज्य में अच्छी सीटें लोकसभा स्तर पर प्राप्त कर सकें। तो सरकार जो होती है उसकी अकाउंटेबिलिटी बन जाती है क्योंकि उसको फिर से 2027 के टर्म में अपनी सरकार को दोहराना है। लेकिन अगर इसी व्यक्त में हम 2024 में ही आपके, चाहे हम लोकसभा की बात करें चाहे विधानसभा की बात करें, दोनों के इलेक्शंस अगर हम 2024 में कंडक्ट कराएंगे तो दोनों ही स्तर पे जो भी आपकी सरकारें होंगी वो सीधे 2029 तक के लिए वो काम करती हैं या नहीं करती हैं, जनता के साथ में कैसा व्यवहार उनका रहता है, इसका निर्धारण कोई नहीं कर सकता। तो एक तरीके से आपकी अकाउंटेबिलिटी भी डिमिनिश हो जाएगी। ये काफी बड़ा चैलेंज है क्योंकि जनता के जो मनोभावनाएं उनके साथ में खेल हो सकता है। Then अभी इतना जैसे मैंने आपको बोला कि ऑपरेशनल फिजिबिलिटी जो है उसकी बहुत ज्यादा ही प्रॉब्लम हो जाएगी अगर हम इसको कराते हैं, बट देख लेते हैं एक बार क्या है हमारा पॉइंट। That constitutional और स्टेटस कुछ प्रोविजन है, स्टैट्यूटरी कुछ प्रोविजन है कि हम कैसे कैसे आपके कर, करा सकते हैं, नहीं करा सकते हैं एक राष्ट्र में एक चुनाव। तो पहला पॉइंट तो हमारे पास में ये है कि भारत के संविधान में अनुच्छेद 83 सब आर्टिकल 2 जो है वो बताता है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो संसद है या संविधान जो है वो बताता है कि आपका जो नॉर्मल टर्म होता है लोकसभा के इलेक्शंस कंडक्ट कराने का वो पाँच साल का होता है, लोकसभा यानी कि speaker house of the Commons का या हाउस ऑफ the peoples का। वहीं अगर हम आर्टिकल 172 सब आर्टिकल 1 की बात करेंगे तो ये बताता है कि राज्यों में सिमिलरली सेम टेन्योर होता है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज का, which is five years, कि आपकी पहली सिटिंग से लेके आप पाँच साल तक अपना जो राज्य की विधानसभा है उसमें जो आपकी प्रिवेलिंग सरकार है वो पाँच साल के लिए कार्य करेगी। तो ये हो गया आपका दूसरी चीज। अब जो टेन्योर है आपके दोनों ही सदनों का, यानी कि लोकसभा का और राज्यसभा, राज्यों की विधानसभा का, that can not be extended, इनको हम बढ़ा नहीं सकते। जैसे कि अभी जैसे मैंने आपको बताया कि 2024 में कुछ हमारे पास में अरुणाचल प्रदेश हुआ, आंध्र प्रदेश हुआ, हरियाणा हुआ, सिक्किम हुआ, जम्मू कश्मीर हुआ, ये वो राज्य है, उड़ीसा हुआ, ये वो राज्य जहां पे इलेक्शन हैं। What about the other states which do not have their elections in 2024? क्योंकि उनके इलेक्शंस 2024 में नहीं है तो हम उनको उनके टाइम पीरियड को रिड्यूस कर दें या हम उसको एक्सटेंड कर दें तो ये पॉसिबल नहीं है। ये पॉसिबल नहीं है except in the case of the emergency. अगर आपातकाल लगता है, यानी कि राज्य आपातकाल लगता है, या फिर अगर आप बोल सकते हैं कि नेशनल इमरजेंसी लगती है, इन that condition तो हम इनका टेन्योर को रिड्यूस कर सकते हैं। अदरवाइज हमें इस तरीके के चेंजेस करने के लिए टर्म को रिड्यूस और आपका टर्म को इंक्रीज करने के लिए मल्टीपल कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स जो है उनको कराना पड़ेगा। साथ ही साथ में हमें पीपल्स या रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में भी अमेंडमेंट करने पड़ेंगे। तो इतने सारे अमेंडमेंट के साथ में ये ऑपरेशनल फिजिबिलिटी जो है वो डेफिनेटली हमारे लिए इजी नहीं होगी। साथ ही साथ में ये बात और भी ज्यादा ध्यान रखने की है या जरूरत है कि यहाँ पे बात सिर्फ एक पार्टी की नहीं है, यहाँ पे बात सिर्फ बीजेपी की नहीं है जो कि वर्तमान में केंद्र सरकार में अपनी सत्ता में है। इसके अलावा भी अन्य जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, क्योंकि राष्ट्रीय स्तर पर हमारे पास में नेशनल पार्टीज हैं, लेकिन अगर हम राज्य स्तर पर बात करते हैं तो राज्य स्तर पर बहुत सारी आपकी अन्य पार्टीज भी होती हैं। तो अन्य पार्टीज भी हो सकता है कि इस पूरे इवेंट से बहुत ज्यादा सेटिस्फाइड ना हो, सहमत ना हो। तो अपने अपने मुद्दों के आधार पर मैं जरूर ये बोलना चाहूंगी कि बहुत ही ज्यादा अच्छी तरीके से आपको पॉलिटिकल सपोर्ट की और पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग की जरूरत है। आपको संविधान का भी ज्ञान होना चाहिए, आपको वो सारे कारण पता होने चाहिए कि अगर हम इस तरीके का One Nation One Election का प्रावधान लेकर के आते हैं तो हमारे लिए क्या परिस्थितियां डेवलप हो सकती हैं, not at present and not in future. In fact इसमें भी कोई भी आ, संदेह नहीं है या निसंदेह ये कहा जा सकता है कि मान लेते हैं कि अगर One Nation One Election जो है हम उनको कंडक्ट करा देते हैं 2024 में हर एक राज्य में, ठीक है, इसकी कोई भी जिम्मेदारी नहीं है कि किसी भी अन्य राज्य में इन मिड इन बिटवीन या मिड में आपका लाइक जो लोकसभा है वो भंग ना हो जाए या राज्यों की विधानसभाएं भंग ना हो जाए, या हो सकता है कि आपके दोबारा से इलेक्शंस वहां पे ना कराए, तो इसकी वजह से आपको दोबारा से उसी साइकिल को फिर से चेंज करना पड़ेगा एंड मिड में कई बार आपको इलेक्शंस कराने पड़ेंगे। तो इन सभी मुद्दों को जान जान करके ध्यान में रखते हुए मेरा कहना यही है कि काफी सोच कर, काफी विचार विमर्श के बाद में सरकार को इस प्रकार के बहुत ही सेंसिटिव जो डिसीजंस हैं उनके ऊपर स्टेप उठाना चाहिए। आपकी क्या राय है, आप इसके फेवर में हैं या आप इसके फेवर में नहीं है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे और भी वीडियोस के लिए बने रहें प्लेटफॉर्म के साथ में। Thank you so much for watching, don't forget to subscribe the channel.